अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Guls Lifestyle से। अभी हम आए हैं कि प्लेटर देख लें, क्योंकि हमने Iftar parcel बनाने थे, बॉक्सेस या कुछ भी, तो हमें यहाँ कैसे मिलते हैं, क्योंकि बल्क बान से लेकर आए थे तो वो फिर महंगे बहुत पड़ रहे थे, और मैंने कहा वो एक बार पहले कर भी लिया, हर बार वही तो नहीं करना, तो कुछ डिफरेंट सा कुछ देखते हैं।
parcel ये अच्छा तरीका है, मतलब ये आसान तरीका पूरा प्लेटर
रमज़ान की तो ये पड़ी है सारी, ये तो चलो हमारे पास सभी सारा है, इधर तो नहीं होगा। अच्छा इधर इधर हमें ना आगे जाके देखना पड़ेगा। हाँ ये तो बुफे सेट है, इस तरफ आते हैं। ये देखना यहाँ पे डिस्पोजेबल सारा ये सेक्शन है, जिनको नहीं पता ना, जैसे ये देखना कितनी प्यारी डिस्पोजेबल प्लेट्स हैं, पूरी पूरी थीम है, वाइट रखनी है, गोल्ड प्लास्टिक की है
डिस्पोजल सेक्शन तो ये वो प्लास्टिक की हैं, ये वो नहीं है कागज़, कागज़ वाली ये
बिल्कुल। अभी इधर देखते हैं, जैसे थाली नुमा नहीं होती, मैं वो चीज़ देखने आई हूँ कि अगर वो मिल गई इधर। ये वाली चीज़ देख रही थी सजाद, ये ऊपर है, लेकिन ये नज़र में है, ये उठाना ऊपर से, लेकिन प्लस में और भी कुछ साथ साथ देख रही हूँ।
ट्रांसपेरेंट है।
ट्रांसपेरेंट वाली, ये ऊपर वाली ये सेम है, ये वो डीप है कि नहीं, ये चीज़ हो ना देखना, कुछ ऐसा भी देखना जिसके कोई लिड्स वगैरह भी हो तो और भी बेहतर हो जाएगा।
हाँ सेम सेम
चलो हमें फाइल लगानी नहीं पड़े। अच्छा इसमें गोल्ड में भी है, अच्छा सजा देखना गोल्ड आगे आगे ये नहीं नहीं ये तो बहुत छोटे, ये तो एग्स के लिए मुझे लग रहा है। जैसे ये देखना इधर कलरफुल भी है, कितनी प्यारी है, लेकिन वाइट ही ज़्यादा प्यारा है ना। जैसे ये वाली है ना, ये, ये इसमें वो कलर भी है, ब्लू कलर, रेड कलर और वाइट कलर। वाइट अच्छी है कि ट्रांसपेरेंट अच्छी है? वाइट ज़्यादा नहीं प्यारी लगी।
वाइट है इसमें, ये दूसरे कलर भी है।
यहाँ पे सारा बर्थडे का रिलेटेड है, यहाँ पे भी है। मैं आपको सारी लाइन दिखाती हूँ कि कितना बड़ा है। यही है सजाद, वो एक ही है बस, बाकी नहीं है, आगे भी वही है। ये सारा यहाँ भी बर्थडे का है और यहाँ भी, यहाँ भी वही है, बस वो एक ही है। ये आइडिया भी आप अगर करना चाहते हैं तो थोड़ा सस्ता पड़ जाता है। ये साढ़े तीन डॉलर में है, लेकिन इसमें साढ़े तीन के बजाय फिर जब इसमें छोटे छोटे दूसरे एल्यूमिनियम के रखोगे छोटी छोटी, तो वो भी आपको महंगा ही पड़ जाता है। तो वो अच्छी है, नौ डॉलर की तो एक है, टैक्स डाल के दस डॉलर की एक ट्रे है, लेकिन वो ज़रा ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में ना। नहीं, नीचे तो ट्रे होगी ना, ट्रे से हमने वो प्लास्टिक शीट लेके ऊपर उसको बनाना है, तो वाइट ट्रे ज़्यादा अच्छी लगेगी ये वाली। इसमें हम ज़्यादा लिक्विडी चीज़ें नहीं ना डालेंगे, जैसे थोड़े से समोसे डाल दिए, चाट डाल दी, दही भल्ले डाल दिए, जलेबियाँ ले आएंगे मीठे में, इस तरह करके तो ये बना लेंगे।
अच्छा है बस।
बस हमने ये वाइट वाली करनी है ना।
हम्म,
वो हमें ट्रांसपेरेंट शीट जो चाहिए वो डॉलरामा में चले।
देख लें, यहाँ भी देख लेंगे, मिलती है तो।
तो यहाँ पे जी मैंने ये parcel तैयार कर लिया। आप बताएं सबसे पहले कि आपको parcel कैसे लगे हैं और इस पे देखो कितनी मेरी आगे मेहनत हुई है। तो उसके लिए वीडियो को सबसे पहले लाइक करना ताकि मुझे पता चले कि आप के आपको ये वीडियो कितनी अच्छी लगी है और मेरी मेहनत जो है वो मुझे मौसूल हो गई है। सबसे पहले मैंने खजूरें ली, खजूरों में मैंने फिलिंग कर दी पिस्ता काट के और बादाम। आप इसमें कंडेंस्ड मिल्क भी डाल सकते हैं, आप इसमें क्रीम भी डाल सकते हैं।
मैंने इसमें से गुठली।
गुठली निकाल के ये फिलिंग कर दी। आप इसमें वाइट चॉकलेट मेल्ट करके भी डाल सकते हैं, ब्राउन चॉकलेट जो होती है, डार्क चॉकलेट वो भी डाल सकते हैं। मैं अपने दो लास्ट दो, दो सालों के parcel वीडियो जो है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक डालूंगी, उससे भी आपको आइडिया हो जाएगा। लेकिन उस वक्त मेरे साथ यहाँ पे बेटियाँ भी थी तो उन्होंने मेरे साथ काफ़ी हेल्प करवा दी थी, ख़ास ये खजूर की फिलिंग वगैरह में। तो अभी मेरे पास काम बहुत ज़्यादा थे, मेरी दो छुट्टियाँ थी, लॉन्ग वीकेंड था, तो मैंने कहा कि मैं इसमें ये parcel का काम ख़त्म कर लूँ, क्योंकि आपको पता है इसमें भी मेरा पूरा दिन, ये एक दिन पूरा ये parcel में लग गया था रोज़े के साथ। बल्कि मैं सजाद से हंस रही थी, मैंने कहा इतना तो मैं काम पे मुझे रोज़ा नहीं लग रहा जितना मैंने आज घर पे छुट्टी करके कर लिया। हालांकि मैं वहाँ पे भी कुकिंग करती हूँ, लेकिन घर में मैं बहुत थक गई थी। छोटी छोटी ये चीज़ें लगती हैं, लेकिन इसमें टाइम बहुत लगता है। मैंने बनाए हैं माश की दाल के भल्ले। पाँच छः घंटों के लिए मैंने दाल भिगोई हुई थी, फिर उसका पानी सारा निकाल के सिर्फ तीन चार टेबल स्पून पानी रहने देना। उसको आप ग्राइंडर में डाल दें, साथ अदरक का पीस और हरी मिर्च डाल दें और इसको अच्छा सा ग्राइंड कर दें। ग्राइंड करने के बाद इसमें एक चुटकी जो है वो इसमें डाल दें सोडा और नमक डाल दें। और मैंने थोड़ा सा क्वार्टर टी स्पून ज़ीरा लिया, उसमें उसको थोड़ा सा मोटा मोटा कूट के वो डाल दिया। तो डालने के बाद मैंने इसको मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद आप ले हैंड ब्लेंडर ले लें या हाथों के साथ मिक्स कर लें या जैसा भी आपको हैंड विस्क के साथ मैं कर लें, लेकिन मैंने ये बीटर ले लिया था ताकि आसान हो जाए। अभी आपको कलर फील हो जाएगा कि इस कलर से और इस वाइट कलर में कितना ये चेंज हो गया बीट होने से। जैसे ये क्रीम बीट हो जाती है ना, उसके ये फ्लेक्स से बन जाते हैं। इसी तरह आपने नोट करना है, जब ये अच्छा सा सॉफ्ट सा हो जाएगा, देखिए आपको फील हो रहा होगा कि ये कितना अच्छा सॉफ्ट सॉफ्ट से भल्ले बन गए हैं। तो बस मैंने इसको फ्राई कर लिया। फ्राई करने के बाद मैंने इसको लग रहे होंगे आपको ये शायद मैंने आलू की टिक्कियाँ बना दी, लेकिन ये भल्ले थे तो खैर बहुत अच्छे बने थे। मैं मैं, मैं मुझे थोड़ी सी टेंशन इधर हो गई कि पता नहीं कैसे होंगे बन के, लेकिन खैर बाद में जब मैंने इफ्तारी के बाद सबसे पहले मुझे ये टेंशन थी कि मैं जल्दी से चीज़ें चेक कर लूँ कि कैसी बनी है, क्योंकि मैंने सबके घर भिजवाई है, ऐसा ना हो कि कोई उल्टा पुल्टा काम हो गया हो।
खैर वो मैंने नीम गर्म पानी में भिगो दिए थे बल्ले, ताकि उसमें उसका सारा ऑयल निकल जाए और सॉफ्ट हो जाए। दूसरी तरफ मैंने ले ली दही, उसमें दो तीन टेबल स्पून मैंने डाल दी पाउडर शुगर और नमक डाल दिया। कुछ लोग इसमें हरी चटनी भी डाल देते हैं, इमली का पल्प डाल देते हैं या इसमें चाट मसाला डाल देते हैं। वो सब का सब आपकी अपनी मर्ज़ी के ऊपर है, जैसा आपका दिल चाहता है आप वैसा कर लें। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाल दिया, थोड़ा सा इसे पतला कर लिया ताकि जो है ना वो अच्छी तरह से बल्ले जो हैं ये दही का पानी चूस लें। तो बस ये पानी में देखे बल्ले पड़े थे कितनी देर से, बस इसे पानी को निचोड़ा और बल्लों को मैं डालती रही। लेकिन यकीन करें इतने ये अच्छे बने, बहुत अच्छे बने थे। मेरे पास अभी भी फ्रिज में पड़े, अभी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, मेरे पास फ्रिज में पड़े हैं। मैंने कहा चलो ठीक है, कल जो है ना वो इफ्तारी में खाएंगे। इंसान थक तो जाता है, लेकिन जब सब तारीफ़ करते हैं ना, फ़ोन करके सब ने शुक्रिया किया और तारीफ़ की, तो बस वो होता है कि आपने जो मेहनत की है ना, बस वो होगी पूरी। सब्ज़ियाँ आपको पता काटने में और फ्रूट काटने में भी कितना ज़्यादा टाइम लग जाता है। ये छोटे छोटे काम देखने में कुछ लगते नहीं हैं, लेकिन जब आप कटिंग करने हो तो मुझे इसमें इतना टाइम लग गया था। खैर यहाँ पे मैंने बटर लिया, थोड़ा सा साथ कुकिंग ऑयल मिक्स किया और इसको हल्का सा इसमें प्याज डाले और हल्का सा सॉफ्ट कर लिए प्याज, ज़्यादा ब्राउन नहीं किया। यहाँ पे चिकन बॉयल किया, बॉयल करने के बाद चिकन के रेशे कर दिए। अभी हम बनाएंगे patty, chicken patty puff pastry के साथ। थोड़ी सी इसमें शिमला मिर्च डाल दी और इसमें मैंने डाल दी थी काली मिर्च डाल दिया, नमक डाल दिया और एक कप दूध डाल दिया। यहाँ पे दूध डालने के बाद मैंने इसे अच्छा सा पकाया। जब अच्छा सा पकने लग गया तो दूसरी तरफ मैंने आधा कप दूध लिया, उसमें एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर मिक्स किया और ये कॉर्नफ्लोर वाला दूध मैंने डाल दिया। आप डायरेक्ट प्याज में भी आ, मैं कॉर्नफ्लोर डाल के थोड़ा सा भून के दूध डाल सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा आसान काम है। तो बस फिर ये जब अच्छा सा थिक हो गया तो इसको मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया। साथ ही मैंने एक अंडा ले लिया, अंडे में मैंने दूध लिया, दूध डाला और मिक्स कर लिया। यहाँ से मैं, ये मेरे पास है पफ पेस्ट्री। पफ पेस्ट्री आपको हर जगह मिल जाती है, लेकिन मैंने लेकर आई हूँ बेस्ट वे जो रेड मैपल और I think मैकलॉगलन के क्रॉस पे है, जो पाकिस्तानी इंडियन ग्रोसरी स्टोर है, वहाँ से लाई। बस ये तैयार ही होती है पफ पेस्ट्री, हर जगह से मिल जाती है। घर में आप बनाओगे तो बहुत मेहनत होती है, बस बनी बनाई इस तरह लेकर आ जाओ, हर जगह इजी मिल जाती है। तो फिलिंग रखी तो इसके ऐसे समोसे से बना लिए, समोसे शेप की तरह। और फिर मैंने एक बेकिंग ट्रे ली। बेकिंग ट्रे पहले ग्रीस कर लीजिएगा, इस यहाँ पे मैंने ग्रीस करते वक्त नहीं बताई, वरना ये चिपक जाएंगी पैटीज़। तो बस ग्रीस करने के बाद आप उस पर लगा दें अंडा पैटीज़ के ऊपर, और वो जो हमने अभी दूध और अंडे का मिक्सचर बनाया था ना, वो इसके ऊपर लगा देंगे। अच्छी तरह यहाँ से बंद कर दें ताकि कुछ ऊपर ना हो। तो ये मैंने ऊपर लगा दिया ताकि इससे ना कलर बड़ा प्यारा सा कलर आ जाता है दूध के से और अंडे से। थोड़ा बच गया था, मैंने फिर ये अंडा दूध फ्रिज में रख दिया। मैंने कहा ज़ाया करने की क्या ज़रूरत है, कल मेरे पास और भी पफ पेस्ट्री भी बच गई थी और थोड़ी सी फिलिंग भी बच गई थी तो मैंने कहा कल मैं बना लूँगी दोबारा इसी से।
इसे ना।
सजाद कह रहे तुम इतनी जल्दी क्यों काम कर रही हो, तो अभी तो इफ्तारी में काफ़ी टाइम है, सात चालीस में जाके इफ्तारी अब तो हो रही है। मैंने कहा सजाद आपको नहीं पता, ये मैंने पाँच बजे स्टार्ट कर दिया। मैंने कहा टाइम बहुत जल्दी जल्दी गुजरता है, फिर हमने पैक करने हैं, फिर हमने सब उसमें कंटे जो हम लेकर आए हैं, थालियाँ सी लेकर आए हैं प्ला-, प्लास्टिक की, उसमें मैंने कहा खाना डालते डालते रैपिंग करते, फिर हमने नमाज़ का भी टाइम बीच में हो रहा था, साढ़े पाँच बजे असर थी पढ़नी, मैंने कहा नमाज़ पढ़नी है, फिर तैयार होना है, देने के लिए जाना है, तो एकदम तो नहीं जाएंगे ना, तो डेढ़ घंटा घंटा तो हमें सबको इफ्तारी बांटते बांटते भी लग जाएगा ना, तो उसमें भी है, क्योंकि छः घर सात घर थे, सात घर को हमने दिए, छः तो मेरे पास ये थे, एक मैंने अब मेरे पास एक और घर में पड़ा था कंटेनर, मैंने उसमें डाल के उनको दिया, मेरे अपना कंटेनर था। खैर यहाँ पे रोल और समोसे जो थे वो फ्राई कर लिए। इधर सजाद मुझे कह रहे मैं पकौड़े भी करता हूँ, मैंने कहा छोड़े पकौड़ों से आपका काम बहुत लंबा हो जाएगा, बस जो मैंने कर लिया ये काफ़ी है इतना ना। तो बस यहाँ पे मैंने चाट बना ली, थोड़ी यूनिक सी चाट है, आपको अच्छी लगेगी, ट्राई करना ज़रूर। मैंने सफ़ेद चने बॉयल कर लिए थे, ये सब रात में भिगो दिया था। जितने चने हैं ना उसके हाफ़ लोबिया और हाफ़ जो है उसके काले चने ले लो, और उतने ही आप ले लो मैकरूनी बॉयल करके। तो यानी कि चनों की हाफ़ हाफ़ क्वांटिटी में ये तीन चीज़ें ले लो, ज़्यादा ज़्यादा मत लेना वरना चने ज़्यादा अच्छे लगते हैं, बाकी चीज़ें थोड़ी कम कम, लोबिया, रेड लोबिया और आ, काले चने। खैर मैंने इसमें टमाटर डाल दिए, प्याज डाल दिया, आलू बॉयल करके डाल दिया। इसमें मेरे पास ये सामने शिमला मिर्च है, हरा धनिया है, प्याज है, हरी मिर्चें हैं, ये डाल दिए हैं। इसके बाद इसमें मैंने कुछ सॉस डाले हैं जिससे ये बहुत मज़े की लगेगी। और ये मेरे पास लेमन जूस था, ये डाल दिया। और लेमन जूस डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया था चाट मसाला और इसमें डाल दिया था थोड़ा सा नमक भी, क्योंकि चाट मसाला में थोड़ा नमक कम होता है ना, तो इसलिए मैंने थोड़ा वो नमक भी डाल दिया। और इसमें डाल दिया था इमली का पल्प। और ये है मेरे पास सराचा सॉस। सराचा जो है ना वो थोड़ा डाल दिया, स्पाइसी होता है, बहुत ज़्यादा मैंने नहीं रखा, मैंने कहा रोज़े हैं ऐसे ही बच्चे भी खाएंगे तो थोड़ा कम ही रखती हूँ। तो ये मेरे पास था चिली गार्लिक सॉस, ये तो बहुत ही अच्छा लगता है, ये तो ज़रूर डालना, इससे बड़ा अच्छा टेस्ट आएगा। और इसमें केचप भी है, आप थोड़ा अपने अंदाज़े से डाल देना, मैंने भी ये सब अंदाज़ों से डाला है, कोई नाप तोल के नहीं डाला, तो मुझे अंदाज़ा था कि ये इतना इतना काफ़ी होगा, तो वो शुक्र है वो जितना डाला वो उतना ही काफ़ी था। इमली का वही पल्प चलता आ रहा है जो मैंने रमज़ान प्रिपरेशन में बनाया था, उसमें है वीडियो, जिसने नहीं देखा वहाँ जाके देख लेना। और इतनी अच्छी अभी तक मेरी इमली की चटनी मिक्स हो वो हुई हुई है, चल रही है। यहाँ पे मैं चाट को मिक्स कर दूँगी, वही हमारा स्टाइल है जो हम फोर्टिनो में कुकिंग करते हैं, हाथों से सैलड मिक्स करते हैं, तो बस इधर भी वही हाथों से मिक्स की है, जो हाथों से मिक्स होती है वो स्पून से मिक्स नहीं होती। नमक ये मैंने अभी बाद में डाला है, मैं भूल गई थी नमक डालना, तो नमक डाल के तो ये मैंने इस तरह एल्यूमिनियम के ट्रे में डाल के ना रख दिया। मैंने कहा जब मैं ये आ, वो फिल करूँगी ना ट्रे तो बस मेरे लिए आसान हो जाएगा ये पड़ा यहाँ से ना। और मैंने ये बड़ी वाली जो परात है ना, इसको मैंने खाली करके धो लिया ताकि मैं इसमें जो है वो फ्रूट चाट मिक्स कर लूँ। और चाट में भी नमक हर चीज़ बिल्कुल ठीक थी क्योंकि मैंने इफ्तारी करते ही सबसे पहले यही काम किया। बस यहाँ पे मैं फ्रूट चाट बनाने लगी थी, मैंने लिए थे सेब। सेब में मैंने डाल दिया था फ्रेश पाइनएप्पल काटा है और साथ ही मैंने कैंतलोप डाली है, ये जो ऑरेंज कलर की है ना खरबूजा वो वाला डाला। फिर इसमें जो ग्रीन है वो कीवी थी, कीवी के साथ ही मैंने इसमें अनार डाला और इसमें मैंने दो अमरूद डाले और दो कलर के मैंने इसमें अंगूर डाले। जो मर्ज़ी आप अपनी मर्ज़ी से डालो, मैं चाह रही थी थोड़े कलरफुल सा नज़र आए क्योंकि मैंने वीडियो में भी दिखाना होता है और मैंने भेजना था तो मैं चाह रही थी मैं ज़रा कलरफुल सी चीज़ बना के भेजूँ। यहाँ पे मैंने डाल दिया था चाट मसाला और यहाँ पे अभी शुगर जो थी तकरीबन दो से तीन टेबल स्पून मैंने इसमें डाल दी। ऑरेंज जूस भी डाला है, कंडेंस मिल्क का एक टिन पूरा मैंने इसमें डाला है। ऑरेंज जूस का क्लिप अभी आगे है थोड़ा, वो जब मैंने मिक्स कर लिया तब मुझे याद आया कि ऑरेंज जूस तो मैंने डाला ही नहीं है। कंडेंस मिल्क मिल्क जो होता है ना, कंडेंस मिल्क, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पे ये मेरे पास फ्रेश ऑरेंज पड़े थे घर में, तो वो मैंने उसका जूस निकाल के इसमें डाल दिया। तो अभी आप देखेंगे कितनी मज़े की चाट, ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत अच्छी लगेगी। और माशाल्लाह सब अच्छा पूरा भी हो गया, हमने भी खा ली। अभी भी मैंने फ्रिज में निकाल के रख दी इफ्तार के बाद। मैंने कहा चले कल मैं कल को दोबारा हम लोग खा लेंगे। बस इसको भी मैंने कंटेनर में डाल के इस पर एल्युमिनियम फ़ॉइल लगा के रख दिया ताकि जब मैं इसे वो करूँ तो मेरे लिए आसानी रहेगी। बस तैयार होगा सारा कुछ। बर्तन भी इतने ज़्यादा इकट्ठे हो गए थे, वो भी फिर साथ साथ धोती रही ना, तो बस काम काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। लेकिन कोई बात नहीं, मुझे अच्छा लगता है जब मुझे सब अप्रिशिएट करते हैं किसी भी चीज़ के लिए, तो जितना भी मैं काम करूँ तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि चले सबको अच्छा लगा है। यहाँ जो थी, यहाँ बस मैंने फिलिंग कर दी। देखें कितना अच्छा आइडिया है, आप अगर किसी के घर भेजें तो कितना अच्छा लगता है। इस तरह की प्लेट आप घर पे भी ला सकते हैं इफ़्तार के टाइम, अगर मेहमानों के लिए रख दें तो जैसे एक प्लेट में हम सब कुछ थोड़ा थोड़ा डालते हैं, मिक्स हो जाता है, तो ऐसे ज़रा सेपरेट सेपरेट रहता है। इससे छोटे साइज़ में भी अमेज़ोन पे हैं, तो आप अमेज़ोन से छोटे साइज़ की भी ले सकते हैं। मैंने देखी तो छोटा साइज़ था, तो ये मैंने खैर थोड़ा बड़ा लेना था इसलिए मैंने ये ले लिया। तो भल्ले जो ये डाल दिया, साथ साथ एक्स्ट्रा दही भी सजाद कहते हैं मैं फेंट के ठहरो लाता हूँ, वो भी ऊपर ऊपर एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा डाल दो ना, तो बस साथ वो भी डाल दी। और ये मैंने ना स्पेगेटी बनाई। लास्ट जो मैं दो मैंने दो सालों से Iftar parcel की वीडियो डाली थी ना, उसमें मैंने I think biryani थी और दूसरी बार शायद अफ़गानी पुलाव था, ये मुझे भी याद नहीं है। तो इस बार मैंने सोचा कि मैं ना राइस नहीं रखती, मैं ना ये स्पेगेटी बना लेती हूँ। तो बस फिर मैंने कहा ये अच्छा रहेगा, ये स्पेगेटी बना लेती हूँ। चावल हर बार सेम सेम मेन्यू नहीं रखना ना, तो इसीलिए बस जलेबी भी सजा ताज़ी ताज़ी लेकर आ गए थे। हमारे घर के पास ही आगरा स्वीट है, आगरा वालों की समोसे और जलेबी बहुत मज़े की है। तो बस उन्होंने ये दे दी थी, ये तकरीबन तीन पाउंड लेकर आ गए थे। अभी भी काफ़ी ये मेरे पास ही बल्कि पड़ी है, बच गई थी काफ़ी ज़्यादा ना। फ्राई मैंने बहुत बहुत ज़्यादा नहीं रखा, थोड़ा थोड़ा ही रखा। तो I hope ये आपको बहुत अच्छा लगा होगा आइडिया। आप भी इसी तरह लोगों के घर भिजवाया करें इफ्तारी। अगर आपके पास इतना है, आप किसी की हेल्प कर सकते हैं तो अपने इर्द गिर्द, अपने पड़ोस में कुछ ऐसे लोग जो नहीं ज़ाहिर करते और उनकी के पास इफ़्तार का इतना कुछ ना हो तो उनको ज़रूर अपने इफ़्तार में याद रखा करो, ताकि उनके घर जब खुशबू भी आए तो उनके दिल में ये ना हो कि साथ वाले घर में इतना कुछ बन रहा है, हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो ख़्याल बहुत ज़्यादा रखा करो सबका। अल्लाह पाक रिज़्क में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा करता है। जब आप किसी के लिए इतना कुछ करते हो तो ज़रूर हर चीज़ का पहले से ख़्याल रख लिया करो कि आगे, जैसे अभी मैं हूँ ना, मैं बहुत घरों का देखती हूँ तो मुझे होता है कि आगे ईद आ रही है, ईद के कपड़े उनके बच्चों को भी चाहिए, उनको ये चाहिए, उनको वो चाहिए। तो हर चीज़ ना पहले से ही सोचा करो कि किसको क्या ज़रूरत है ना। तो अगर आप कर सकते हैं हेल्प, आपके पास अल्लाह का शुक्र इतना है कि आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आप ज़रूर हेल्प किया करें। बस ये क्लियर रैप लेकर आ गए थे डॉलरामा से। पार्टी सिटी में तो आठ नौ डॉलर का था। मैंने कहा छोड़े, इतना महंगा लेने की क्या ज़रूरत है। सजाद कहते नहीं इधर से ले लेते हैं, आप क्या डॉलरामा जाएंगे। मैं कहा नहीं नहीं छोड़े। तो बस ये आइडिया आप बताएं कैसा लगा आपको। तो क्योंकि इस पर लिड रखते वो भी इतना वो नहीं था लगना, ऐसे ज़रा ना ज़रा ज़्यादा अच्छा सा फैंसी सा बड़ा प्यारा सा लग रहा है। तो ये सारा डॉलरामा से लेकर आए बना बनाई सारी चीज़ें ना। तो रिबन भी था, वो भी हमें वो करने की ज़रूरत नहीं थी, रोल नहीं था, काटने की भी ज़रूरत नहीं थी, कटे कटाई ये पीस थे ये सारा कुछ। तो जिसको भी दिया उसने फ़ौरन ये कहा वाह ये कितना प्यारा है। जिस जिसको भी मैंने दिया है ना उसने आगे से यही बात कही है। तो बस अभी सजाद से मैंने कहा चलिए डिग्गी में रखते हैं, आहिस्ता आहिस्ता सारा सामान लेके चलते हैं, सबको दे देते हैं। तकरीबन घंटा डेढ़ था अभी इफ्तारी में, तो मैंने कहा भाई निकलो फटाफट ना। बस यहाँ पे सारा सामान डिग्गी में रखा, पहले थोड़ी क्लियर कर दी ताकि जगह बन जाए। तो बस उसके बाद हम लोगों ने ये रखा और मौसम भी बड़ा अच्छा हो रहा था। आप देखो कि पिछले वीक जो स्नो की वीडियो मैंने डाली है क्या हाल था, और अभी ये थोड़ा थोड़ा वाइट वाइट बस रह गया, लेकिन ठंड नहीं थी ना ज़्यादा, हल्की सी थी, जैकेट की ज़रूरत थी लेकिन ज़्यादा ठंड नहीं थी, बड़ा अच्छा मौसम है। बस यहाँ पे हम लोगों ने पहला स्टॉप किया तो सबसे पहले सजाद के दोस्त थे, उनके घर गए, उनको ये दिया, वो बहुत खुश हुए। तो क्योंकि उनके घर तो हम हर साल जाते हैं ज़रूर, इफ़्तारी ज़रूर भिजवाते हैं, और वो भी उन्होंने भी पिछले साल हमें बड़ी अच्छी इफ़्तारी भिजवाई। बस ये उनको दिया। ये तो हमारे घर से तकरीबन दो मिनट की ही ड्राइव थी। उसके बाद ये मेरी बहन का घर है, जो मेरी दूसरे नंबर वाली शहज़ादी बहन है, उसके घर है ये ना। मेरी एक बहन का नाम शहज़ादी है ना, जो दूसरे नंबर वाली है। बस ये उनके घर दिया।
वो ख़ुद ही आ गई थी यहाँ पे बाहर, तो बस उसको दिया। देने के बाद फिर हम लोग निकल गए थे सीधा। कहाँ चले गए थे? हाँ, शाहीन बहन के घर, यानी समीर लोगों के घर आ गए थे। ये उनका घर मैं अभी आपको दिखा रही हूँ सामने। तो बस ये समीर बाहर आया, समीर को दिया। मैं तो बाहर नहीं उतरी, मैंने कहा बस भाई मैं तो थक चुकी हूँ। कुछ घरों में उतर गई, कुछ में जो है मैंने कहा बस आप खुद ही उतर के इनको दे दो। बस उसके बाद ये अपनी गुलशन बड़ी बहन के घर आई, उनका तो घर आपने देखा है, काफ़ी बार मैंने शेयर किया है। बस सजाद उनको भी देने के लिए चले गए। तो उसको देने के बाद फिर मैं आ गई थी किसके पास, फरिया के पास। फरिया जो है वो हमारी पहले मैनेजर थी, तो वो भी हमारी बड़ी पक्की दोस्त है। उनके घर गए, उनको भी दिया। लेकिन नहीं, उससे पहले ये मैं अरूज के घर आई। अरूज भी मेरे साथ काम करती है, हम दोनों उधर होते हैं, मेरी बड़ी बेस्ट फ्रेंड है। वो अंदर लेके चली गई, आओ आओ, ज़बरदस्ती बुलाया कि अंदर आओ अंदर आओ। खैर फिर हमने उनके घर अंदर चली गई। कितना प्यारा देखे माशाल्लाह से उनका घर है, वो आपको दिखा रही है। मुझे कुरान पाक बहुत अच्छा लगा। मैंने कहा यार ये कितना अच्छा इसका बॉक्स है, बहुत प्यारा। अब वो मुझे ये बता रही थी कि कोई इफ्तार में उसको ये चीज़ें भी देकर गया। मुझे बल्कि इसने मशवरा दिया था कि तुम ना खाने बनाना मत करो, तुम फेनिया रूह अफ़ज़ा या इस तरह को डेकोरेशन इस तरह करके दो। मैंने कहा नहीं यार, खाना पीना देते हैं। सजाद कहते नहीं अच्छा है, खाना पीना देंगे, वो अच्छा लगेगा सबको ना। तो मैंने कहा चलिए ठीक है, वो देते हैं। तो चलिए ये आपको व्लॉग अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।